Hey guys, this is Pawan and you're watching Study Skill Success. तो आज की इस वीडियो में हम NEET एग्जामिनेशन 2020 को लेकर कुछ महत्वपूर्ण और लेटेस्ट अपडेट आए हैं उनको लेकर बात करने वाले हैं, जो कि द इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर में उसको लेकर पूरा का पूरा आर्टिकल है। उसमें डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी, जो कि MHRD के हेड हैं, उन्होंने कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो दी है। उन्होंने बोला है कि आपके जो एग्ज़ाम्स हैं वो will start in May and June. ठीक है, तो पूरी इन्फॉर्मेशन क्या है, क्या क्या उन्होंने बोला है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है, अगर आप, आपको इसमें कुछ भी फेक लगता है तो द इंडियन एक्सप्रेस की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जाकर इस इन्फॉर्मेशन को आप चेक कर सकते हैं। ठीक है गाइस, चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी तक अगर आपने हमें इंस्टा पर फॉलो नहीं किया, अगर आप इंस्टाग्राम यूज़र हैं तो ये आपके लिए अकाउंट काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है, क्योंकि इसमें आप सब क्या है, आपका जो भी डाउट्स वगैरह रहते हैं वो आप सीधे मुझसे लाइव चैट के ज़रिए पूछ सकते हैं इंस्टाग्राम पर। उसके लिए आईडी हमारी है study skill success, link description में भी मिल जाएगा या सिंपली आप TELEGRAM पर भी सर्च कर सकते हैं। साथ ही साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, NEET के tips and tricks, short notes and so many जो अदर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आती है वो भी मैं वहाँ पे डालता रहता हूँ, तो उसके लिए भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। ठीक है गाइस, अब बात कर लेते हैं आज की इन्फॉर्मेशन पर। द इंडियन एक्सप्रेस बोला गया है कि HRD talks board exam NEET and JEE main 2020 exam date. देखिए क्या बोला गया है उसको लेकर बात कर लेते हैं कि केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री ने आज कहा कि स्थिति सामान्य होते ही बोर्ड परीक्षा आयोजित की जाएगी। वर्तमान लॉकडाउन के दौरान छात्रों और शिक्षकों के साथ लाइव बातचीत करते हुए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से उन्होंने इस कठिन समय में शेष अनुशासित और रोगी के लिए छात्रों को बधाई दी। उन्होंने बताया कि कक्षा 1 से 8 तक के छात्रों को अगली कक्षाओं में पदोन्नत किया गया है। उन्होंने पिछले नोटिस को दोहराया कि सभी परीक्षाओं को दोबारा नहीं लिया जाएगा और केल-, और केवल उन प्रमुख विषयों को शामिल किया जाएगा जो प्रवेश परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। बोर्ड परीक्षा के बारे में कागजात के लिए जो आयोजित नहीं किया जाएगा, अंकों की गणना आंतरिक अंकों और साल भर के प्रदर्शन के आधार पर जो है वो की जाएगी। उन्होंने JEE Main और NEET प्रवेश परीक्षा के बारे में भी बात की और आश्वासन दिया कि प्रक्रिया में केवल देरी है और जैसे ही स्थिति सामान्य हो जाएगी परीक्षा आयोजित की जाएगी। नवीनतम परिपत्र के अनुसार परीक्षाएं मई के अंत और जून से शुरू होगी। ठीक है, की जाएगी नहीं होगी बोला है, यानी कि कंफर्म। पोखरियाल ने कहा कि सभी राज्यों के शिक्षा मंत्री मंगलवार को HRD मंत्री के साथ बातचीत करेंगे और राज्य स्तर पर सामने आए मुद्दों पर चर्चा करें और अधिकतम छात्रों तक उन्हें पहुंचाएंगे। इस दौरान पोखराल, पोखरियाल ने टिप्पणी की कि मंत्रालय ई पाठशाला स्वयं प्रभा दीक्षा सहित विभिन्न ई पोर्टल के माध्यम से छात्रों तक पहुंच रहा है। उन्होंने कहा कि ये पोर्टल अस्सी हज़ार से अधिक विषयों के साथ स्कूल और उच्च शिक्षा स्तर के पाठ्यक्रम प्रदान करते हैं, जिसमें भारत के 16 करोड़ से अधिक छात्र शामिल हैं। मंत्री ने कहा कि भारत में ऑनलाइन शिक्षा को शिक्षा को मिशन के रूप में बढ़ावा दिया जा रहा है। मंत्रालय ने एनसीईआरटी को यह भी निर्देश दिया है कि यह सुनिश्चित करने के लिए भी कि राज्यों में पुस्तक भंडार में पुस्तकें उपलब्ध कराई जाती है ताकि अगले शैक्षणिक स्तर की पुस्तकें भौतिक रूप से छात्रों तक पहुंच सके। भारत में बुक स्टोर उन कुछ दुकानों में से है जिन्हें लॉकडाउन के दौरान खोलने के लिए एक नोट दिया गया है। ठीक है, तो जो जो डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी हैं उन्होंने स्पष्ट तौर पर बोल दिया है कि जैसे ही स्थिति सामान्य होती है तो सीबीएसई अपने एग्ज़ाम्स जो है वो कंडक्ट करवा लेगी और बाकी जो बचे NEET एंड जो जेई के एग्ज़ाम्स हैं, जेई के जो एंट्रेंस एग्ज़ाम्स हैं, इनको जो है वो मई एंड एंड जून में कंडक्ट करवा लिया जाएगा। ठीक है, मई एंड और जून में कंडक्ट करवा लिया जाएगा। लेकिन इस बात में कितनी सत्यता है वो पता चलेगी एग्ज़ाम कंडक्ट एग्ज़ाम डेट आने के बाद ही। फिलहाल एनटीए की तरफ से अभी तक कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं आया है। बार बार मैं यही आपसे बोल रहा हूँ ताकि आप स्टूडेंट्स जो है वो कंफ्यूज ना हो। और जैसा कि मैंने आप सभी को पहले ही बताया था कि आप अपनी जो NEET की प्रिपरेशन है वो जून को लेकर कर सकते हैं। ठीक है, ज़्यादा आगे मत जाइए, अगस्त सितंबर तक इतना एग्ज़ाम नहीं जाएगा। ठीक है, तो इतनी आप प्रिपरेशन में ढील मत दीजिए। आप जून को मान के चल सकते हैं कि जून में अपना एग्ज़ाम है, तो मई एंड तक मान के चलिए कि मई के महीना जो है अप्रैल तो निकल गया, तो मई का आपका पास मई का एक महीना है, तो ए, इस एक महीने को जितना आपसे हो सके उतना आप यूटिलाइज़ कीजिए। इस लॉकडाउन पीरियड में जो सभी पीपल्स बोर हो रहे हैं तो आपको बोर नहीं होना है, अपनी स्टडी को कंटिन्यू करना है और जितना हो सके इस मई के महीने को आपको यूटिलाइज़ करना है आपकी NEET की प्रिपरेशन में, ताकि आने वाली जो NEET का एग्ज़ाम है 2020 का एंट्रेंस एग्ज़ाम है, उसमें आप एक अच्छा स्कोर करके एक बेहतर से बेहतर मेडिकल कॉलेज जो है वो प्राप्त कर सके। तो इसी की आशा के साथ आज का वीडियो ख़त्म करते हैं। आपने अगर TELEGRAM चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिंपली आप TELEGRAM पर सर्च कीजिए Study_Skill_Success, वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे आपको NEET का जितना भी study material Hindi and English दोनों लैंग्वेजेस में प्रोवाइड करवाया जाता है, चाहे वो किसी भी प्रकार का NEET से रिलेटेड मटेरियल हो, वो सभी आपको प्रोवाइड करवाया जाता है आप सभी की रिक्वेस्ट पर। ठीक है, तो इसके लिए आप ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। ठीक है गाइस, तो आज की वीडियो थी, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा एंड कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आगे भी इस चैनल पर आपको मिलने वाली है। फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.